Hello all, आज के इस लेक्चर में हम इटरेटिव स्टेटमेंट और Iteration Statements, जिसे हम Loops भी कहते हैं, को डिस्कस करने वाले हैं। जैसे कि हम हमें पता है, हम जानते हैं कि ये कंट्रोल फ्लो स्टेटमेंट है जो कि आपके प्रोग्राम के फ्लो को कंट्रोल कर सकता है। मान लेते हैं यदि कोई कोड ब्लॉक है जो आपको रिपीटेडली एग्जीक्यूट कराना है, same code block if you want to execute repeatedly n number of times depending upon any condition, that n will be decided by any condition, then we use the iterative statement और loops. जब कभी मुझे एक कोड ब्लॉक बार बार एग्जीक्यूट कराना हो n number of time, जहां पर वो n किसी कंडीशन पे बेस्ड होगा या will be decided by a condition, then हम उस केस में इटरेटिव स्टेटमेंट यूज करते हैं, जिन्हें हम Loops भी कहते हैं। एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि कैसे हम इटरेशन यूज करते हैं या हमें ज़रूरत कब पड़ती है इटरेटिव स्टेटमेंट्स की। मान लेते हैं मुझे एक से लेके दस तक के नंबर प्रिंट कराने हैं। उस केस में हम यदि Loops नहीं जानते हैं, इटरेटिव स्टेटमेंट नहीं जानते हैं, उस केस में हम ये काम कैसे कर सकते हैं, आइए पहले देखते हैं, फिर उसके बाद हम आगे डिस्कशन करेंगे। उसके लिए मैं एक इंटीजर वेरिएबल डिक्लेयर करता हूं और चूंकि मुझे एक से लेकर दस तक के नंबर प्रिंट करने हैं, इसलिए मैं यहाँ पर वैल्यू इनिशियलाइज कर देता हूँ one. Now I have a value I is one as one, so I will print it, क्योंकि मुझे वन से लेकर दस तक की वैल्यूज प्रिंट करनी है, तो I will just print that, that is C out and I. और अगला नंबर भी प्रिंट करना है, इसलिए कुछ गैप प्रिंट हो, इसलिए मैं एक यहाँ पर एक special symbol slash T use करूंगा जो कि आपके लिए टैब प्रिंट करके देगा। Assuming that this is the variable i, so initially i की वैल्यू आपके पास वन है, वन प्रिंट हो चुका। So output values मैं यहाँ पर लिखता हूँ, so one is displayed now. Now I want to display two, so somehow किसी तरीके से मुझे इस i को टू बनाना होगा। उसके लिए मैं यहाँ पर क्या लिखता हूँ, so let us this is i, if I add it one, if I if I add one to this variable i, I'll get two, and again I'll store this into the same variable i. तो यहाँ i की वैल्यू वन जो थी वो हट जाएगी और टू से अपडेट हो जाएगी, तो i will become two. Now अब मुझे चूंकि अगली वैल्यू टू प्रिंट करानी है और i to contain कर रहा है, होल्ड कर रहा है, तो मैं इसको प्रिंट करा देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिखा सी आउट I again, और फिर से कुछ गैप के लिए मैंने यहाँ पर स्लैश टी प्रिंट करा है। इस स्टेटमेंट के एग्जीक्यूट होने से i की जो करंट वैल्यू वो प्रिंट हो जाएगी कुछ गैप के साथ। ये गैप पिछली बार ही प्रिंट हो गया था जब ये स्लैश टी प्रिंट हुआ था, और अब जो टू प्रिंट हुआ साथ में कुछ गैप प्रिंट हो जाएगा ताकि अगली वैल्यू कुछ यहाँ प्रिंट होगी। अब मुझे थ्री प्रिंट कराना है, फिर से i की वैल्यू टू है, किसी तरीके से मैं इस i की वैल्यू को एक से बढ़ाता हूँ, तो I will add one to i, two plus one that is three, and will assign this value in i again. So i की वैल्यू यहाँ पर हो जाएगी थ्री। लाइकवाइज अब मुझे अगली वैल्यू थ्री प्रिंट करानी है तो I will print this three और आई, तो I will print आई और फिर से कुछ गैप के लिए मैं यहाँ पर स्लैश टी यूज करता हूँ। जैसे ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा थ्री प्रिंट होगा, थोड़ा सा गैप प्रिंट हो जाएगा, थ्री भी प्रिंट हो चुका। अब मुझे अगली वैल्यू फोर प्रिंट करानी है। Again I will add one to this variable i and will assign that value into the variable i. So इस तरीके से यहाँ पर जो वैल्यू थ्री थी it will be updated by the value four and so on. अब मैं आगे इस तरीके से आगे बढ़ता रहूंगा तब तक जब तक कि सारी वैल्यूज प्रिंट नहीं हो जाती। अभी तक मैं कहाँ तक पहुंचा हूँ, सिर्फ थ्री प्रिंट हुआ और मेरे पास आई का करंट कंटेंट जो है वो फोर है। क्या लगता है आपको ये हमें कहाँ तक कंटिन्यू करना चाहिए? तो देखते हैं, मान लेते हैं ये जो कोड ब्लॉक है ये वन प्रिंट कर रहा है और अगली वैल्यू की तैयारी करवा रहा है, that is to हमारे पास अवेलेबल होगा। ये जो स्टेटमेंट का कोड ब्लॉक है ये टू प्रिंट कर रहा है और थ्री वैल्यू अपडेट कर रहा है, और ऐसे ही ये जो कोड ब्लॉक है वो थ्री प्रिंट करा रहा है और उसने मुझे आगे की वैल्यू के लिए तैयारी करवा के रखवा दी कि आगे जो भी फोर आपको प्रिंट करना है वो आपके पास तैयार रखा है। इसी तरीके से यदि मैं आगे कंटिन्यू करूं तो मुझे ये code block total ten times यहाँ पर ऐसे लिखने होंगे यदि मुझे एक से लेकर दस तक के नंबर प्रिंट करने हैं तब। और एक खास बात तो ये है, यदि वो स्टेटमेंट अलग अलग होते तो ठीक था, मुझे लगता कि ठीक है कुछ अलग कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर एक सा code block, same code block without any difference, मैं सिर्फ लिखता ही चला जा रहा हूँ, लिखता ही चला जा रहा हूँ, लिखता ही चला जा रहा हूँ, कब तक? Ten times. हाँ, एक चीज और मान लेते हैं किसी ने कहा नहीं मुझे एक से लेके दस नहीं, मुझे तो एक से लेके सौ तक के नंबर प्रिंट करने हैं, तब उस केस में क्या होगा? उस केस में मुझे यही code block hundred times repeat करना होगा विदाउट एनी डिफरेंस, बस टाइपिंग करते रहे करते रहे करते रहे। इस तरीके से जब मुझे एक सा कोड ब्लॉक बार बार लिखना हो तो इससे हम Programming में एक तरीके का पागलपन कह सकते हैं, जिसमें कि हम एक सा काम बस किए जा रहे हैं किए जा रहे हैं किए जा रहे हैं विदाउट एनी डिफरेंस। इसी पागलपन को दूर करना है, उस केस में हमें कुछ स्मार्टली वर्क करना पड़ेगा। वो कुछ ऐसा करें कि जो भी स्टेटमेंट हम बार बार यहाँ लिख के एग्जीक्यूट करा रहे हैं उन्हें लिखें सिर्फ एक बार, चलाए कई बार, ऐसा किया जा सकता है। वही चीज हम लोग यहाँ पर करने की कोशिश करेंगे। देखिए कैसे, जो सिर्फ एक बार हो रहा है उसे मैं अलग से लिख देता हूँ। यहाँ पर देखिए, जैसे मैंने लिखा इंट आई, और आई की जो इनिशियल वैल्यू मैंने यहाँ पे रखी है वो यहाँ पर मैंने वन इनिशियलाइज कर दी। उसके बाद जो स्टेटमेंट है वो मैं बार बार लिख रहा हूँ, तो मैं एक ही बार उसे लिखता हूँ, let's say C out I, और कुछ गैप के लिए मैंने यहाँ स्लैश टी मेंशन कर दिया, और उसके बाद i is equal to i plus one. तो these are the statement जो कि मैं रिपीटेडली एग्जीक्यूट करा रहा हूँ। बस अब देखिए, हमने एक बार स्टेटमेंट लिख दिया, अब हम सिस्टम को कहेंगे कि इन स्टेटमेंट को आप बार बार चलाते रहिए।
तो यहाँ से मैं इसे अलग कर देता हूँ, बाइफर्केट कर दिया मैंने। देखिए अब कुछ इस तरीके से, अब अब हम ये भी देखेंगे कि कैसे ये आपका काम कर देगा। फिर से अज्यूम करते हैं कि ये वेरिएबल आपका आई है यहाँ पर, और आई की इनिशियल वैल्यू क्या हो चुकी है, वन। पहली बार यहाँ से आप आए, कुछ इस तरीके से एग्जीक्यूशन होगा हुआ। सबसे पहले ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा, आई की वैल्यू प्रिंट होगी, आई की वैल्यू वन प्रिंट हो जाएगी। मैं यहाँ पर ऐसे मार्क कर देता हूँ, आई की वैल्यू वन प्रिंट हुई, I is equal to I plus one से आई की वैल्यू यहाँ पर टू हो चुकी हो जाएगी, ये टू अपडेट हो गई। और अब ध्यान से कुछ इस तरीके से एग्जीक्यूशन हुआ एक बार। अब यहाँ कोई स्टेटमेंट नहीं लिखे हैं, बल्कि मैं चाहता हूँ कि यही स्टेटमेंट फिर से एग्जीक्यूट हो जाए कुछ इस तरीके से। तो क्या होगा नाउ, फिर सेम स्टेटमेंट फिर एग्जीक्यूट होगा, सी आउट आई, आई की वैल्यू क्या प्रिंट हो जाएगी टू, थोड़ा सा गैप के साथ। और फिर I is equal to I plus one से जो आई की वैल्यू होगी वो थ्री अपडेट हो जाएगी, I will become three now, ठीक है। आई तो ये फिर से एग्जीक्यूट हुआ। फिर मुझे फिर इन्हीं स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट कराना है कुछ इस तरीके से, तो फिर मैं यहाँ जाऊंगा। अब क्या होगा, आई की वैल्यू प्रिंट होगी, आई की वैल्यू थ्री प्रिंट हो जाएगी, और कुछ गैप के लिए यहाँ पर आपकी प्रिंटिंग हुई, और I is equal to I plus one से यहाँ पर फिर से आपके पास क्या अवेलेबल होगा, फोर। इस तरीके से मैं यहाँ पर इन इस इस कोड ब्लॉक को रिपीटेडली एग्जीक्यूट कराऊंगा। पर ध्यान है, यहाँ एक बात अच्छी ये हुई कि अब जो स्टेटमेंट मुझे लिखने थे मुझे बार बार लिखने की जरूरत नहीं है। Write once, execute n number of times. अब ये जो यहाँ पर फ्लो दिख रहा है, this was the linear flow, ये लीनियर फ्लो है, लेकिन यहाँ जो फ्लो हुआ this is iterative. और चूंकि ये क्लोज पाथ फॉर्म कर रहा है यहाँ पर, इसीलिए हम इसे लूप्स भी कहते हैं, as it is forming a close path. तो इटरेटिव स्टेटमेंट को हम लूप क्यों कहते हैं, उसका एक रीजन भी ये है। तो यहाँ पर क्लोज पाथ फॉर्म हो गया इटरेटिव। सो अब यहाँ पर सिर्फ कुछ रिक्वायरमेंट्स है, वो क्या, देखिए जैसे मैंने कहा था पहले एक से लेकर दस तक, तो ये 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 एग्जीक्यूशन कितनी बार होना चाहिए था, टेन टाइम्स, लेकिन उसके लिए भी आपको कितनी बार लिखना पड़ा, सिर्फ एक बार। फिर हमने कहा था कि इन्हीं स्टेटमेंट को सौ बार लिखना है, तो हम हम यहाँ हमें यहाँ पसीना आ जाएगा कि सौ बार एक ही स्टेटमेंट लिखते चले। किसी ने कहा थाउजेंड नंबर प्रिंट करने हैं, तो वही हम बार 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 स्टेटमेंट लिखना होगा थाउजेंड टाइम्स। लेकिन यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ आपको दस बार वैल्यूज प्रिंट करनी वन टू टेन, तो भी आपको दो ही लाइन लिखनी है। हंड्रेड वैल्यूज भी प्रिंट करनी होगी तो भी आपको यही दो लाइन लिखनी है। सिर्फ हम सिस्टम को कहना है कि आप इसे कितनी बार चला लें, हंड्रेड टाइम्स। यदि थाउजेंड नंबर प्रिंट करना है वन टू थाउजेंड, तब भी आपको यही लाइन एक बार, यही दो लाइन एक बार लिखनी है। सिस्टम को हम कहेंगे कि इसे थाउजेंड टाइम चला दें। तो यहाँ पर अब अगली चीज जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि ठीक है, हमने एक बार स्टेटमेंट लिख दी, अब हम सिस्टम से कह रहे हैं कि इसे आप एन टाइम्स चलाइए, एन नंबर ऑफ टाइम्स। तो now it's time to decide how that n will be decided. वो एन कैसे डिसाइड किया जाए, उसके लिए अब हमें यहाँ पर कंडीशन लिखनी होगी। सो, जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात है जो आपको ध्यान रखनी है वो ये, तो सबसे पहले हमें यहाँ पर कुछ बातें ध्यान रखनी वो ये, किसी भी लूप में जब हम बात करेंगे, किसी भी इटरेटिव स्टेटमेंट में तीन बातें आपको ध्यान रखनी। पहली बात जो होगी that is first is initialization.
इनिशियलाइजेशन। ये इनिशियलाइजेशन स्टेटमेंट ये डिसाइड करेगा कि आपको शुरुआत कहां से करनी है। यहां पर जैसे हमने शुरुआत की i is equal to one से, तो this will be the initialization statement. Now अभी मैंने कहा कि आपको ये स्टेटमेंट कई बार, कितनी बार एग्जीक्यूट कराना उसके लिए हमें कंडीशन की जरूरत पड़ेगी। तो सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको पता होना चाहिए that is condition, और यही कंडीशन डिसाइड करेगी कि ये जो इटरेटिव स्टेटमेंट है वो कितनी बार एग्जीक्यूट होगा। That will be decided by the condition. जो कंडीशन होगी वो रिलेशनल ऑपरेटर, लॉजिकल ऑपरेटर्स को यूज करते हुए लिखी जा सकती है, या कोई भी बूलियन एक्सप्रेशन आप यूज कर सकते हैं कंडीशन के लिए, जो ये डिसाइड करेगा कि ये इटरेटिव स्टेटमेंट कब तक एग्जीक्यूट होता रहेगा। जब तक ये कंडीशन सेटिस्फाई होती जाएगी वो कंडीशन हर बार चेक की जाएगी, हर इटरेशन में वो कंडीशन चेक की जाएगी। हाँ, ये जरूर हो सकता है चेक पहले करना है या बाद में, that depends. पर जब भी एग्जीक्यूशन रिपीटेड एग्जीक्यूशन होगा हर बार कंडीशन चेक की जाएगी। यदि कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो वो एग्जीक्यूशन रिपीटेडली कंटिन्यू किया जाएगा तब तक जब तक कि वो कंडीशन सेटिस्फाई होते जाती है। As soon as the condition gets failed ये रिपीटेड एग्जीक्यूशन टर्मिनेट हो जाएगा। इसके अलावा तीसरी बात जो आपको ध्यान रखनी है that is updation. Now this updation normally लोग उसे इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट भी कहते हैं, कुछ भी कहा जा सकता है। What is updation? Now here this statement is the sort of updation statement. तो यहाँ मैं लिख देता हूँ that is updation statement. This is the initialization statement and lastly, तो यहाँ अपडेशन के बारे में हम बात कर रहे हैं। देखिए अपडेशन की क्या जरूरत है। देखिए यहाँ पर यदि हम ध्यान दें तो हमने वन से शुरुआत की और हमें हंड्रेड तक जाना है। तो इसके लिए यदि मुझे कंडीशन लिखना है तो मैं कंडीशन लिखूंगा कि ये this I, this variable I, मैं ऐसे कंडीशन लिखता हूं कि तब तक काम किया जाए जब तक कि आई की वैल्यू, यदि मुझे टेन तक जाना है तो मैं चेक करूंगा टेन तक नहीं चली जाती, यदि मुझे हंड्रेड तक जाना है तो मुझे सिर्फ यहाँ एक जीरो ऐड करना होगा, यदि थाउजेंड तक जाना है तो मुझे फिर एक जीरो ऐड करना होगा, इतना आसान। और ये कंडीशन बार बार चेक की जाएगी। So this will be the condition statement. और इस कंडीशन को हम जो different different types of loops अभी हम लोग डिस्कस करेंगे उनके थ्रू हमें मैनेज करना होगा। यदि मैं वाइल लूप यूज करता हूं तो I will use while keyword over here and I will specify the condition over there. इस तरीके से हम इसे लिखेंगे। हमने अभी इस वाइल लूप के बारे में डिस्कशन नहीं किया है, इसीलिए मैं इसे यूज करने में मैं नहीं चाह रहा था यूज करूं, लेकिन मैंने यूज कर लिया यहाँ पर। सो, इस वाइल लूप में हमें यहाँ पर कंडीशन स्पेसिफाई करनी पड़ेगी। अब ये कंडीशन हर बार चेक की जाएगी, यदि ये कंडीशन सेटिस्फाइड है तो ये ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। इस तरीके से चलता जाएगा तब तक जब तक ये कंडीशन सेटिस्फाई होते जाती है, तब रुक जाएगा जब ये कंडीशन फेल हो जाएगी। ना हम बात कर रहे थे अपडेशन के बारे में।
आई की वैल्यू हमने शुरुआत की थी वन से, that was the initialization, और मुझे हंड्रेड तक जाना है, टेन तक जाना है या थाउजेंड तक जाना है। तो मान लेते हैं this is one and I want to reach to the value hundred और थाउजेंड और टेन, जो भी आप वैल्यू बोले। यहां से लेके यहां तक का जो सफर जो एक एक से बढ़ता हुआ जा रहा है, this is termed as updation. यदि मैंने कहा कि मुझे कहीं से शुरुआत करनी है और मुझे एक डेस्टिनेशन तक पहुंचना है, और यदि मैं शुरुआत में ही खड़ा रहूं तो क्या मैं कभी डेस्टिनेशन तक पहुंच सकता हूं? नहीं, मुझे उसके लिए आगे स्टेप्स चलनी पड़ेंगी। वही अपडेशन स्टेटमेंट यहाँ पर एक्चुअली हम जिसकी बात कर रहे थे। तो कोई ना कोई ऐसा स्टेटमेंट होना चाहिए जो मुझे इनिशियल पॉइंट से फाइनल टर्मिनेशन तक पहुंचाए, and that statement is known as the updation statement. अब ये अपडेशन स्टेटमेंट इंक्रीमेंटिंग भी हो सकता है, डिक्रीमेंटिंग भी हो सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर अपडेशन अपडेशन स्टेटमेंट ये है जो हर बार वैल्यू को एक से बढ़ा रहा है, जो मुझे वन से कहाँ तक पहुंचा रहा है, थाउजेंड तक, टेन तक या हंड्रेड तक, जो भी आपने वैल्यू लिखी हो। ऐसा भी तो हो सकता है मुझे टेन से वन की तरफ आना हो, तो उस केस में हम डिक्रीमेंट करेंगे। हो सकता है आपको स्टेप वाइज छलांग लगा के चलना है, दो दो सीढ़ियां चलना है, तब आप उसे दो दो से आगे बढ़ाएंगे। तो ये कोई भी वैल्यू हो सकती है जो वैल्यू को अपडेट करे, जो लूपिंग इंडेक्स होगा उसको अपडेट करे। तो यहाँ हम एक और नई टर्म यूज करेंगे, looping index. What is the looping index? Looping index वो वेरिएबल होगा जो लूप को इनिशियलाइजेशन से फाइनल टर्मिनेशन तक पहुंचाए, which drives the loop, जो लूप को चलाए उसे हम लूपिंग इंडेक्स कहेंगे। यहां पर हमारे लूपिंग इंडेक्स वन है जो हमें वन से स्टार्ट करवा रहा है और कहां तक पहुंचा रहा है, थाउजेंड तक, टेन तक या जो भी वैल्यू हम तक पहुंचाना चाह रहे हैं। सो, वो स्टेटमेंट जो लूपिंग इंडेक्स को इनिशियल पॉइंट से फाइनल टर्मिनेशन तक पहुंचाए, वो स्टेटमेंट या वो वेरिएबल इंडेक्स वेरिएबल होगा या लूपिंग इंडेक्स हम उसे बोलेंगे, और उसे जो स्टेटमेंट अपडेट करें वो अपडेशन स्टेटमेंट कहलाएगा। सो, यहाँ हमने तीनों ही बातें डिस्कस कर दी। इनिशियलाइजेशन ये बताता है कि कहाँ से शुरुआत करनी है लूप की, कंडीशन क्या बताता है कि लूप का जो इटरेटिव एग्जीक्यूशन है, रिपीटेड एग्जीक्यूशन है, उसे कब तक जारी रखना है, कब तक कंटिन्यू रखना है, और अपडेशन स्टेटमेंट बताता है कि कैसे इनिशियलाइजेशन से फाइनल टर्मिनेशन तक आप पहुंचेंगे, बढ़ते हुए, घटते हुए, कितनी वैल्यू से बढ़ते हुए या कितनी ज्यादा वैल्यू से घटते हुए, एंड सो ऑन। सो किसी भी लूप में ये तीन प्रॉपर्टीज होनी चाहिए या होती है। अब हम बात करते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ loops की। So there are three types of loops. तो I will discuss let's say types of loop और इटरेटिव स्टेटमेंट। तो हमारे पास सबसे पहले while loop, the next for loop, and then the third type of loop is do while loop.
किसी भी लूप की हम बात करेंगे आगे के लेक्चर्स में, हम हर लूप को इंडिविजुअली डिस्कस करेंगे। किसी भी लूप में आपको इनिशियलाइजेशन, कंडीशन और अपडेशन स्टेटमेंट जरूर मिलेगा। So this is all about the discussions related to iterative statement और loops. आगे के लेक्चर्स में हम इन loops को डिस्कस करेंगे। Thank you.